दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों को B.Ed के result के बारे में बताएंगे। B.Ed का result आप किस प्रकार से चेक कर सकते हैं। B.Ed का result जारी हो गया है, कुछ स्टूडेंट्स का रह गया था, कुछ कॉलेजों का मतलब, तो अब सभी कॉलेजों का result आ गया है। अगर आपने अपना result चेक नहीं किया था तो अब अपना result चेक कर सकते हैं। तो अगर first year के हैं या सेकंड ईयर किसी भी ईयर के छात्र हैं और अपना result देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को फॉलो करके अपना result देख सकते हैं। वेबसाइट क्या है, चलिए डायरेक्ट आपको वेबसाइट पर लेकर चलते हैं और result चेक करके दिखाते हैं। तो डायरेक्ट वेबसाइट ये है, इसका लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे B.Ed first year और B.Ed first year, ये बाकी जो कोर्सों के result रह गए थे उनका result आ गया है, ठीक है। इसके अलावा B.Ed first year, अ, 24 सितंबर को कई सारे कॉलेजों के result आए थे, इन कॉलेजों को रोक दिए गए थे। और बाकी इसके अलावा 26 और 27 सितंबर को भी कुछ result आए हैं। ये result आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे और यहाँ पर आपको सेकंड ईयर के result भी देखने के लिए मिल जाएंगे। तो result चेक करने के लिए आप बैक आके इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, regular private professional courses result पर। इस पर क्लिक करने के बाद में कोर्स सेलेक्ट कर लें। कोर्स में आप B.Ed ये वाला ऑप्शन लें, ईयर सेमेस्टर में फर्स्ट सेकंड जो भी आपको अपना ले लें। इसके आगे यहाँ पर रोल नंबर डाल के सबमिट पर आप लोग क्लिक करें, फिर आपका result आपके सामने आएगा। तो कुछ इस प्रकार से आपका जो result होगा वो आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे B.Ed सेकंड ईयर, तो चाहे first year हो चाहे सेकंड ईयर हो, सबका result आ गया है। आप इस प्रकार से अपना result चेक कर सकते हैं। CCSU B.Ed first second सबका result जारी हो गया है। कुछ कॉलेजों का रह गया है तो जल्द आ जाएगा। आप चैनल सब्सक्राइब कर लें, आपका result आने पर आपको बता दिया जाएगा। इसके अलावा MJPRU का result आप कैसे निकालेंगे बताते हैं। अगर आपका result MJPRU का है तो आप लोग result टाइप में जाकर मेन result सेलेक्ट कर रहे हैं, सेशन में जाकर 2023-24 डालें, सेलेक्ट डिग्री टाइप में एनुअल डालें और सेलेक्ट कोर्स में यहाँ पर अंडर ग्रेजुएट डालें। इसके बाद में व्यू पर क्लिक करें, फिर आपके सामने result आएंगे। थोड़ा नीचे आएंगे तो आपको B.Ed के result देखने के लिए मिल जाएंगे। B.Ed yearly final year, B.Ed yearly first year, B.Ed first year second year, दोनों के result यहाँ पर हैं। अब जिस कोर्स का आपका result है उस कोर्स पर क्लिक करें। इसके बाद में अपना रोल नंबर यहाँ पर डालें, इन नंबरों को जो भी आपके सामने आए उनको जोड़कर यहाँ पर डालें और गेट result पर क्लिक करेंगे तो आपका result आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा। फिर उसको फाइल्स में जाकर आप ओपन कर सकते हैं या फिर यूसी ब्राउज़र में ओपन करेंगे इस वेबसाइट को तो डायरेक्ट किसी भी, आ, किसी भी फॉर्मेट में किसी भी ऐप में आप ओपन कर सकते हैं अपने result को। तो MJPRU का B.Ed का result आप इस प्रकार से निकाल सकते हैं। और अगर आपकी कोई और यूनिवर्सिटी है तो कमेंट बॉक्स में अपनी यूनिवर्सिटी का नाम बता सकते हैं, ठीक है। ज़्यादातर यूनिवर्सिटी का B.Ed का result आ गया है, अगर आपका नहीं आया है तो आपको बता दिया जाएगा। अपनी यूनिवर्सिटी का नाम कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, सभी फ्रेंड को शेयर जरूर करें और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching this video.